FastAPI के पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको टाइटैनिक की एक बेसिक सी ऐप बना के दिखाई थी और उसमें मैंने एक छोटी सी असाइनमेंट दी थी कि प्लीज़ इसके अंदर आप plots ऐड करें। वो plots आपने तो ऐड किए नहीं होंगे, I know that. अगर किए हैं तो ये आपके लिए थम्स अप बनता है, अगर नहीं किए तो ये आपके लिए बनता है। यार साथ साथ काम किया करो, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, हम बेसिकली plots को ऐड कैसे करते हैं और कौन-कौन सी टेक्निक्स को यूज़ किया जाता है plots को ऐड करने के लिए इन FastAPI, वो देखने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का लिंक है और GitHub के कोड्स का भी लिंक है, so just watch, sit back and relax, watch, वो जो भी कहते हैं वही समझ लें। समझ तो गया ना? तो समझा, बिल्कुल समझा। Let's jump into it. आपने सबसे पहले एक काम करना है, मैंने जैसे ये आठवां फोल्डर बनाया और यहाँ पे मेन डॉट पाई की हमने फाइल बनाई, यहाँ पे FastAPI को इंपोर्ट किया, साथ में हमने एच टी एम एल रिस्पॉन्स को यहाँ पे इंपोर्ट करना है। रीज़न क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। फिर हमने यहाँ पे एस एन एस और पांडास प्लस मैटप्लॉटलिब को इंपोर्ट किया, ये तीनों डेटा और डेटा प्लॉटिंग के लिए यूज़ होंगी। फिर हमने बेस 64 को इंपोर्ट किया, ये क्या करता है, ये बेसिकली इनकोड करता है प्लॉट को फॉर बेस 64 स्ट्रिंग जो एच टी एम एल के ऊपर प्रिंट करने के लिए रिक्वायर्ड होती है। और यहाँ पे हमने आई ओ से इंपोर्ट किया bytes I O for saving the plot to a bytes I O object, जिससे हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो ये दो चीज़ें जो हैं एच टी एम एल की फाइल के अंदर या इनकोड करने के अंदर प्लॉट को हमें हेल्प आउट करती हैं। ये हमें एच टी एम एल कंटेंट को प्रिंट करने में हेल्प करता है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे अपनी ऐप बनाई। ऐप बनाने के बाद टाइटैनिक का डेटा जो है उसे लोड किया, सर्वाइवल क्लास का जो हमने पिछला ऑब्जेक्ट बनाया था वो बनाया। यहाँ पे रूट राउट हमने बनाया, पहला जो है वो सिंपल हमने रूट राउट बनाया, दूसरा हम, हमारा जो है सर्वाइवल रेट का, तीसरा सर्वाइवल रेट का प्लॉट, और इसके अंदर हमने रिस्पॉन्स को H T M L response के अंदर कन्वर्ट कर दिया, because we are going to run this plot as a H T M L response. अब यहाँ पे सर्वाइवल रेट प्लॉट का हमने एक फंक्शन बनाया एसिंक करके, S N S bar plot हमने बनाया एक्स और वाई की बेस पे, और ये तीन हमने टाइटल रख दिए उसके, ठीक है। फिर हमने वही चीज़ जो आज तक हम सीखते हैं प्लॉटिंग करने, कोई भी किसी किस्म की आप प्लॉटिंग करेंगे, and then save the plot to a bytes, bytes I O object, और हम फिर उसको सेव कर लेते हैं इन फॉर्मेट पी एन जी और बाइट्स इमेज के अंदर, फिर उसको क्लोज करते हैं। फिर वो क्या करता है, बेसिकली बाइट्स इमेज उसे सीक करती है। तो यहाँ से जो हमने स्टार्ट किया और एंड किया, इसके अंदर जो भी कोड होगा वो बेसिकली बाइट्स आईओ के ऑब्जेक्ट के अंदर सेव हो जाएगा। And then we encode the bytes I O object to a base 64 string. ये क्यों ज़रूरी है, ये एच टी एम एल के अंदर प्लॉट को कन्वर्ट करने के लिए बेस 64 इमेज को हम बनाएंगे किस तरीके से, बी सिक्सटी फोर को हम बेसिकली जो अपना बाइट्स इमेज है उसकी वैल्यूज़ को डिकोड करेंगे यू टी एफ के अंदर। ये बेसिकली बेसिक प्रोग्रामिंग है, आप सिर्फ इतना समझें कि हमने इमेज को कन्वर्ट करना है या इनकोड करना है to be printed on H T M L. फिर हम क्या करते हैं, एच टी एम एल content को इस तरीके से प्रिंट कर देते हैं। अब हमारे पास H T M L content किस तरीके से आ रहा है, हमने ये वाली जो इमेज हमारे पास आई है इसको हम डायरेक्टली यहाँ पे जैसे एच टी एम एल के थ्रू कोई इमेज को प्रिंट करते हैं यहाँ पे कर देंगे। सो सारे का सारा काम बैक एंड पे हो रहा है और यहाँ पे हमारे पास इमेज आ जाएगी। एट द एंड हम इस इमेज का नाम रख देंगे survivor rate by class, alt text जो होता है, एंड देन हम रिस्पॉन्स को रिटर्न कर देंगे। And this is how you have to save your app. और यहाँ से आप रन करेंगे वही काम करके जो मेरे पास पहले रन कर रही है, uvicorn main colon app dash dash reload, ये करके मैंने इसको रन किया। हमारे पास ये बेसिक ऐप इस तरीके से आ गई। जैसे मैं इसका सर्वाइवर रेट प्लॉट को यहाँ पे प्रिंट करूंगा, we will see a plot. ठीक है, आप कोई भी चेंजेस इस प्लॉट के अंदर कर सकते हैं, you can see that those changes over there. For example यहाँ पे मैं इसको ह्यू भी देता हूँ, ह्यू इज इक्वल टू, और यहाँ पे मैं कह देता हूँ से फॉर एग्जाम्पल सेक्स, यानी कि मेल फीमेल, और कॉमा, इसको मैं कंट्रोल एस करके सेव करता हूँ, and we can refresh this page and here you go, आपका प्लॉट अपडेट हो रहा है। सो, इस तरीके से जो भी काम आप बैक एंड के ऊपर करेंगे, यहाँ पे करेंगे, वो वहाँ पे चल रहा होगा। अगर मैं इसी को बॉक्स प्लॉट बनाऊँ, बार की जगह बॉक्स प्लॉट बनाऊँ, and let's see how it works, and here you go, ये आपका बॉक्स प्लॉट बन गया। ऑब्वियसली यहाँ पे बनता नहीं है box plot, but I just try to create that one. और अगर आप चाहें इसी का बार प्लॉट दोबारा से बना सकते हैं, this is totally up to you. आपने सिर्फ कंट्रोल एस करना है and then refresh this page because everything is being reloaded and then you can see that. अब यहाँ पे, अ, मैं यहाँ पे कैप साइज भी ऐड करना चाहता हूँ, कैप साइज 0.05 और उसकी विड्थ वगैरह ऐड की है मैंने just to see like this. आपके पास कैप्स आ गई हैं, मैंने कलर चेंज कर दिए, and this is how you can print the bar plot. अब यही नहीं, आप बार प्लॉट के ऊपर और भी काम भी कर सकते हैं, आप प्लॉटली के थ्रू भी बना सकते हैं, आप डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज के थ्रू भी बना सकते हैं। अब आपने करना क्या है, आपने इसी किस्म का प्लॉट, इंटरेक्टिव प्लॉट प्लॉटली के थ्रू बना के यहाँ पे एम्बेड करना है। बहुत आसान है, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, जहाँ पे मैंने object S N S bar plot का बनाया, वहाँ पे आप प्लॉटली का बना देंगे। लेट्स सी कौन कौन करता है। Like share subscribe this channel and video. अपना ख्याल रखें। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, and see you in the next one.